गेहूँ से जुड़ी बड़ी खबर। जी हाँ, गेहूँ का स्टॉक घट चुका है। दरअसल केंद्रीय पुल में उस समय गेहूँ का स्टॉक घटकर गत साल के निचले स्तर पर आ गया, जब वर्ष 2024 का आरंभ हुआ था। लगातार दो सीजन में सरकारी खरीद अपेक्षाकृत काफी कम होने और घरेलू मांग बढ़ने से गेहूँ के स्टॉक में भारी गिरावट आ गई है। आपको बता दें कि ओएमएसएस के तहत भी इस स्टॉक से विशाल मात्रा में गेहूँ बेचा गया और अभी भी बेचा जा रहा है। सरकार ने विदेशों से इसके आयात को उदार बनाने के बजाय अपने स्टॉक को खाली करना बेहतर समझा। गेहूँ पर 40 फीसद का फिलहाल आयात शुल्क लगा हुआ है। यदि इसे वापस ले लिया जाता है तो देश में अच्छी मात्रा में इसका आयात हो सकता था। मिली जानकारी के मुताबिक 1 जनवरी 2024 को केंद्रीय पुल में तीन हजार एक सौ तिरसठ लाख पचास हजार टन गेहूँ का स्टॉक मौजूद था, जो 1 जनवरी 2023 के स्टॉक एक सौ इकहत्तर लाख सत्तर हजार टन से तकरीबन आठ लाख बीस हजार टन कम था, जो कि वर्ष 2017 के बाद सबसे निचला स्तर था। उस समय केवल 135 लाख टन गेहूँ का स्टॉक रह गया था। वैसे 1 जनवरी 2024 को स्टॉक न्यूनतम अनिवार्य बफर मात्रा 138 लाख टन से ज्यादा रहा है। इसमें अगले तीन महीने की घरेलू खपत के लिए आवश्यक 108 लाख टन और रणनीतिक रिजर्व के लिए जरूरी 30 लाख टन का स्टॉक शामिल था। वहीं पिछले साल गेहूँ के वैश्विक बाजार मूल्य में 35 फीसद से अधिक की गिरावट आ गई, लेकिन भारत में इसका दाम बढ़ता रहा, जबकि ये दुनिया में इस खाद्यान्न का दूसरा सबसे प्रमुख उत्पादक और खपतकर्ता देश है। अब वर्ष 2023 की अंतिम तिमाही के दौरान भारत में गेहूँ के औसत मूल्य में 20 फीसद से अधिक की तेजी देखने को मिली। वहीं मई 2022 से ही गेहूँ के निर्यात पर प्रतिबंध लगा हुआ है। जानकारों के अनुसार गेहूँ के वास्तविक उत्पादन और सरकारी अनुमान में भारी अंतर होने से दाम तेज रह सकते हैं। दरअसल शुरुआती चरण में कृषि मंत्रालय ने ग्यारह सौ सत्ताईस लाख चालीस हजार टन गेहूँ के रिकॉर्ड उत्पादन का अनुमान लगाया था, जबकि उद्योग व्यापार क्षेत्र ने इसका वास्तविक उत्पादन काफी कम रहने की संभावना व्यक्त की थी। अब गेहूँ की सरकारी खरीद भी दो सौ बासठ लाख तक लाख टन तक ही पहुँच सकी है, जो कि 341 लाख चालीस हजार टन के नियत लक्ष्य से काफी कम रही है। अब सरकार ने अगले महीने से गेहूँ खरीदने का प्लान बनाया है। यदि इस बार अच्छी खरीद हुई तो हालात सामान्य रह सकते हैं, अन्यथा गंभीर समस्या पैदा होने की आशंका बनी रहेगी। Bureau report, market times TV.